बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता इरफान खान का मुंबई में आज इंतकाल हो गया। इरफान खान टोंक के रहने वाले थे, जो कि बाद में Jaipur आकर रहने लगे। इरफान की मौत की खबर लगते ही टोंक में गम का माहौल है। टोंक में उनके मामा हकीम बुकरात ने उनके निधन पर अपना शोक व्यक्त किया। इरफान नवाब खानदान से अपने ताल्लुकात रखते थे। टोंक के अंजुमन खानदान ए अमीरिया ने भी उनकी मौत पर अपना दुख ज़ाहिर किया है। आपको बता दें कि इरफान का बचपन टोंक में ही गुजरा। इसी के चलते इरफान अक्सर यहाँ पर आया भी करते थे। 25 अप्रैल को ही उनकी माता सईद बेगम का भी Jaipur में निधन हो गया। माता की खबर के, माता की मृत्यु की खबर मिलने के बाद में इरफान की तबीयत बिगड़ी। इसके बाद मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया, जहाँ पर आज उनका इंतकाल हो गया।
हॉलीवुड और बॉलीवुड के मशहूर एक्टर इरफान खान का आज निधन हो गया। उनका मुंबई में कोकिला हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था, जो आज सूचना मिली है कि उनका इंतकाल हो गया। उनका इरफान खान का टोंक से गहरा ताल्लुक था, वो यहीं पैदा हुए थे, यहीं ज़्यादातर उनका बचपन यहीं गुजरा था। उनके मामू के घर पे खेल के ही वो बड़े हुए थे। उनके इनके मामू हमारे साथ अभी मौजूद हैं, हकीम बुकरात साहब। का, काफ़ी गमगीन माहौल है अभी इस समय, हम उनसे बात करना चाहेंगे हकीम बुकरात साहब से।
फिर उसका इंतकाल अभी आधे घंटे पहले इंतकाल हुआ है उसका, और कोकिला अस्पताल में भर्ती था।
कब इंतकाल हुआ था?
अब ये पच्चीस तारीख को उसकी माँ का, जो जो मेरी बड़ी बहन थी, उनका इंतकाल हुआ, उसका सदमा उसको घर ले बैठा और आज उसका भी इंतकाल हो गया।
यहाँ किस तरीके का माहौल है अभी, क्योंकि लॉकडाउन है, अभी जा नहीं सकते।
यहाँ पर जिन्हें जिन्हों का मालूम हुआ है सब लोग जाने के लिए बेचैन हैं, लेकिन जा सकते नहीं कोई। हम भी कोशिश कर रहे हैं जाने की, लेकिन कोई सकता नहीं। और शाम को तक उसका उसको दफना दिया जाए जाएगा जब कब मालूम बता।
ये थे उनके सगे मामू हकीम बुकरात साहब, जो इरफान खान इन्हीं के घर पे रहकर शुरुआत से ही उनका बचपन यहीं गुजरा है। अभी 25 तारीख को उनकी वालिदा का भी अभी इंतकाल हुआ था, उसके बाद से ही थोड़ा वो टेंशन में थे और इससे पूर्व ही उनको काफ़ी गंभीर बीमारी से जूझ रहे थे। काफ़ी समय बाद वो फिल्मों में दोबारा से इंग्लिश मीडियम नामक फिल्म से वो दोबारा वापस आए थे। उसके बाद से ही, ही दो दिन से वो, वो मुंबई के हॉस्पिटल में भर्ती थे, काफ़ी सीरियस हालत थी। अब टोंक में भी उनके रिश्तेदारों में ये खबर लगती ही काफ़ी गमगीन माहौल है, मगर लॉकडाउन होने के चलते ये लोग अब वहाँ तक नहीं पहुँच सकते और ना ही यहाँ इनके रिश्तेदारों में अब यहाँ इनके घर पे भी नहीं आ सकते। ऐसे में लेकर काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। टोंक से Firoz Usmani, A1TV।